हेलो दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। ssc ने फाइनल वैकेंसीज दे दी हैं और काफ़ी बम्पर वैकेंसीज इस बार आई हैं, तो काफ़ी ज़्यादा बच्चों को इस बार नौकरी मिलने वाली है, जो कि बहुत ही खुशी की बात है। पर आप सभी लोगों के मन में ये डाउट्स हैं कि कौन सा डिपार्टमेंट हमें फिल करना चाहिए, क्या मेरे करियर के लिए अच्छा रहेगा। काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके माइंड में होंगी। मेरे को मेरे होम स्टेट में पोस्टिंग मिल जाती तो बढ़िया था, मेरे को दिल्ली पोस्टिंग मिल जाती तो बढ़िया था। तो ऐसे बहुत सारे आपके मन में डाउट्स हैं। मैं कोशिश करूंगा इस वीडियो के माध्यम से कि आपके वो सारे डाउट्स मैं क्लियर कर सकूं। अब मेरे हिसाब से, मेरी समझ से जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए चीज़ें, वो सबसे पहले कि आपको अपनी प्रायोरिटी सेट करनी है। आपको ये ध्यान रखना है जो मैंने लिस्ट बना के दी है सामने कि क्या मुझे होम स्टेट में पोस्टिंग चाहिए, क्या मुझे दिल्ली में ही पोस्टिंग चाहिए, क्या मुझे फॉरेन पोस्टिंग चाहिए, क्या प्रमोशनल एवेन्यूज़ रहेंगे किस डिपार्टमेंट के, ऑफिस टाइमिंग्स को लेके क्या मैं फ्लेक्सिबल हूँ या नहीं, लेट बैठ सकता हूँ या नहीं, वर्कलोड कहाँ ज़्यादा रहेगा, कहाँ कम रहेगा, इस तरीके की चीज़ें आपको अपने दिमाग में रखनी चाहिए। उसके बाद इजी हो जाएगा आप लोगों के लिए डिपार्टमेंट्स को चूज़ करना कि आपको कौन सा डिपार्टमेंट पहले रखना है और कौन सा बाद में। मैं आपको स्पेसिफिकली ये नहीं बताने वाला इस वीडियो में कि आप पहले नंबर पे ये रखिए, दूसरे पे ये रखिए, तीसरे पे ये रखिए। मैं आपको एक आइडिया क्लियर दूंगा जिसके थ्रू आप डिसाइड कर सकेंगे कि अच्छा मुझे पहले ये डिपार्टमेंट रखना चाहिए। तो सबसे पहले जो प्रायोरिटीज़ हैं ये आपने देख ली हैं। अब इसके बाद डिपार्टमेंट्स देख लेते हैं कि डिपार्टमेंट कौन-कौन से हैं और उनमें क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, किस-किस तरीके की चीज़ें हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं डीओपीटी की। तो डीओपीटी की अगर मैं बात करूं तो इसमें पोस्टिंग आपकी दिल्ली ही रहती है, पर एक परसेंट हमको ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए कि हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए काम कर रहे हैं तो हमारी पोस्टिंग ऑल इंडिया कहीं भी हो सकती है, तो उसके लिए हमें रेडी रहना ही चाहिए। पर फिर भी आज तक जो ट्रेंड रहा है 99% तो पोस्टिंग आपकी दिल्ली में ही होगी, ठीक। उसके बाद अगर मैं प्रमोशनल एवेन्यूज़ की बात करूं तो डिपार्टमेंटल एग्जाम इसमें आप दे सकते हो। ग्रेड डी अगर आप लगते हो तो ग्रेड सी में जाने के लिए सिक्स इयर्स की अप्रूव्ड सर्विस आपको चाहिए होगी। ग्रेड सी की इसमें डायरेक्ट पोस्टिंग नहीं होती, आप लोगों ने देख ही लिया होगा, वो बंद हो चुकी है काफ़ी टाइम से। और इसके बाद सिक्स इयर्स की सर्विस के बाद आप डिपार्टमेंटल एग्जाम देंगे। उसके बाद पी ए टू पी एस के लिए आपको तीन साल की सर्विस चाहिए।
अब आप देख रहे होंगे इसमें स्टेनो कैडर से स्विच करने का ऑप्शन है आपके पास सेक्शन ऑफिसर वगैरह बनने के लिए, तो वहाँ पे आपको फाइव इयर्स चाहिए होंगे, यानी कि पीए की पोस्ट पर आपको फाइव इयर्स कंप्लीट अगर आपने कर लिए हैं तभी आप वो एग्ज़ाम दे पाएंगे जो यूपीएससी कंडक्ट करती है, अदरवाइज़ थ्री इयर्स की सर्विस आपको चाहिए। अब बात करूंगा मैं ऑफिस टाइमिंग्स की, तो ऑफिस टाइमिंग का ऐसा है कि हो सकता है कि आपको कभी-कभी यहाँ लेट बैठना पड़े, या हो सकता है कि अधिकतर आपको लेट बैठना पड़े, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको लेट ही बैठना पड़ेगा, ये डिपेंड करता है कि आपकी पोस्टिंग किस ऑफिसर के पास हुई है। अगर ऑफिसर लेट तक बैठते हैं, क्योंकि ऑफिसेज में काफ़ी सारे काम ऐसे हैं जो कि ऑफिसर को मैनेज करने होते हैं, तो अगर ऑफिसर बैठे हैं तो आपको भी उनके साथ बैठना ही होगा। और डिपेंड करता है, अगर ऑफिसर आपको कहते हैं कि आप निकल जाइए तो आप निकल भी सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको बैठे ही रहना है, पर वो डिपेंड करेगा पोस्टिंग आपकी कहाँ पर है, किस ऑफिसर के पास है, कैसी है और ऑफिसर क्या चाहते हैं। क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है अगर आपके साथ और आपके कलीग्स हैं वहाँ पर पोस्टेड आपकी ही कैडर से, तो आप टाइम का मैनेजमेंट कर सकते हैं। ये जो ऑफिस टाइमिंग की बात है, ये ऑफिस टाइमिंग जहाँ पर भी लेट सेटिंग की मैं बात कर रहा हूँ, ये सभी डिपार्टमेंट्स के लिए सेम है। देखिए, अगर आपके साथ और कलीग्स भी हैं एंड आपके ऑफिसर भी अलाउ करते हैं कि आ, कोई भी एक रुक जाए आप में से, तो फिर आप मैनेज कर सकते हैं कि सुबह कोई लेट आ रहा है, थोड़ा सा लेट आ रहा है, तो शाम को उतना ही लेट उन्हें बैठना है ताकि ऑफिस आवर्स आपके कंप्लीट हो जाएं, जो कि as per rule office hours होते हैं। ठीक है, तो लेट आपको इसमें बैठना पड़ सकता है डीओपीटी में। अब बात करूं मैं वर्कलोड की, तो वर्कलोड सभी डिपार्टमेंट्स के लिए सेम लाइन मेरी रहेगी, क्योंकि ये डिपेंड करता है आपकी पहले तो पोस्टिंग कौन से सेक्शन में है, किस ऑफिसर के पास है। अब ऑफिसर टू ऑफिसर ये भी डिपेंड करता है, क्योंकि देखिए ह्यूमन टेंडेंसी है, आपने भी देखा है कि कभी कभार कुछ छोटी सी चीज़ होती है तो कोई बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर इस चीज़ का लेता है। प्रेशर अगर रहेगा तो प्रेशर आप पे भी आएगा, ठीक है, तो ऑटोमेटिकली काम आपको ज़्यादा फील होगा, वर्कलोड ज़्यादा फील होगा। बट कभी कभार ऐसा भी होता है कि बहुत बहुत ज़्यादा काम है, बहुत ज़्यादा प्रेशर है आपके घर में भी अगर आप ले लें, लेकिन अगर आप चिल हैं या आपके ऑफिसर चिल हैं, बहुत ज़्यादा प्रेशर वो नहीं लेते, तो प्रेशर आपके ऊपर भी नहीं आएगा, तो आपको ऑटोमेटिकली वर्कलोड उतना फील नहीं होगा। तो वर्कलोड जैसी कोई चीज़ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में है ही नहीं। ये डिपेंड करता है कहाँ पे पोस्टिंग है, किस तरीके का स्टाइल है ऑफिसर का काम करने का, उस पर डिपेंड करता है कि वर्कलोड आपको कैसा फील होने वाला है। और इसके साथ साथ एक और फैक्टर है कि आपके साथ ऑफिस में और कितने कलीग हैं, आपकी पोस्टिंग कहाँ पर है, किस सेक्शन में है, कि आपके साथ अगर मान लीजिए अगर आप सीनियर ऑफिसर के पास पोस्टेड हैं, joint secretary, additional secretary, secretary के पास पोस्टेड है, मिनिस्टर ऑफिस में पोस्टेड है, तो आपके पास स्टाफ भी ज़्यादा होगा, तो ऑटोमेटिकली काम का लोड जो है वो सभी पर बटेगा।
ठीक है। पर, पर अगर आप कहीं ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे आपके साथ कोई साथ में कलीग आपका आपके कैडर से नहीं है, तो ऑब्वियस है कि आपके ऊपर वर्कलोड थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा, ठीक। डीओपीटी बहुत ज़्यादा फैशन में रहता है हमेशा से ही, वो इसलिए कि one of the best departments इसे माना गया है और बिल्कुल है भी। बट इस पूरे प्रक्रिया में मैं आपको एक चीज़ और समझाता हूँ कि हम अपने माइंड में, आपने देखा होगा मैंने कहीं भी आ, सोशल स्टेटस जैसी बात नहीं कही है। क्यों? क्योंकि सोशल स्टेटस जैसी चीज़ें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में होती ही नहीं है। अगर आपको कोई भी इस तरीके की बात कहे कि आ, इस डिपार्टमेंट में लगने से आपके पास सोशल स्टेटस आ जाएगा, आपके पास आ, आपके पास कुछ पावर्स आ जाएंगी, इस तरीके की चीज़ें, तो वो बिल्कुल ही सरासर गलत चीज़ें हैं। सोशल स्टेटस जैसी कोई चीज़ नहीं है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। अगर आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर एक एमटीएस भी है तो आपको गवर्नमेंट इतनी सैलरी देती है कि आप एक अच्छा जीवन व्यतीत कर सकते हैं, तो वो इटसेल्फ ही एक अच्छा सोशल स्टेटस है। आपको अलग से सोशल स्टेटस की मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं होनी चाहिए मेरी समझ से, कि आपके माइंड में ये चीज़ रहनी चाहिए कि मैं सोशल स्टेटस जैसी चीज़ कोई भी, अगर आप ऑफिस के अंदर जाएंगे तो आपको एक साल की पोस्टिंग के बाद आपको सबको समझ में आ जाएगा। अभी आप अंदर नहीं हैं इसलिए आप सही से चीज़ों को नहीं समझ पाएंगे, पर जो इस फेज से निकल के आ चुका है वो इसको बेटर बता पाएगा कि सोशल स्टेटस जैसी कोई चीज़ नहीं है। तो इस चीज़ को अपने माइंड से आप बिल्कुल निकाल लीजिएगा। पर्क्स की अगर मैं बात करूं तो कोई भी अलग तरीके के पर्क्स आपको यहाँ नहीं मिलेंगे, कोई भी नहीं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पर्क्स सबके लिए सिमिलर ही हैं। सबको एचआरए मिलेगा, आपको भी एचआरए मिलेगा, सबको ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा, ट्रैवलिंग अलाउंस मिलेगा, आपको भी मिलेगा। एलटीसी मिलता है वो सभी को मिलता है पूरे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। तो इस तरीके की चीज़ें बिल्कुल भी आपको अपने माइंड में नहीं रखनी है कि अलग से कुछ पर्क्स मिल जाएंगे या कुछ। पर हाँ, ये ज़रूर है कि आपको इन डिपार्टमेंट्स में कुछ एक्सपोजर अच्छा मिलता है। एक्सपोजर अच्छा इसलिए मिलता है क्योंकि सीनियर ऑफिसर्स के साथ आपकी पोस्टिंग होती है। सीनियर ऑफिसर्स होते हैं तो वो उनका वर्क स्टाइल आपको सीखने को मिलता है कि वो कितने किस तरीके से उनकी एफिशिएंसी होती है। वहाँ से वो चीज़ें आप सीख के अपने आ, अपने एक्सपीरियंस में ऐड कर सकते हैं। आपका वर्क स्टाइल भी उससे इम्प्रूव होगा। उनसे ये अच्छी चीज़ें आप लेकर काम करेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट होगा सर्विस में। तो ये दो तीन चीज़ें बहुत क्लियर है कि पर्क्स जैसी कोई चीज़ नहीं होती पूरे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बात करूँ अगर मैं तो, ठीक है, अलग से कोई पर्क्स नहीं है। एक आध फैसिलिटी हो सकती है, जैसे एफ एच क्यू में कैंटीन कार्ड की फैसिलिटी है, तो वो कुछ अलग से पर्क्स नहीं है, वो एक फैसिलिटी है आपके लिए, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें आपको अपने माइंड में रखनी है। अगर कोई भी आपसे इस तरीके की बातें करता है कि आपको सोशल स्टेटस मिल जाएगा, ये मिल जाएगा, यहाँ पर आप पोस्टिंग होने से ये अच्छा है वो अच्छा है, तो वो बिल्कुल ठीक नहीं है। इसके अलावा प्रमोशनल एवेन्यूज़ जो मैंने आपके सामने लिखे हैं, आपको सिर्फ इन चीज़ों पे ध्यान देना है प्रमोशनल एवेन्यूज़ को लेकर। क्यों मैं ये कह रहा हूँ? क्योंकि कैडर रिस्ट्रक्चरिंग होती रहती है बीच बीच में। जब कैडर रिस्ट्रक्चरिंग होती है तो कभी-कभी कोई डिपार्टमेंट जो है जो कि ठीक से नहीं चल रहा होता है प्रमोशन जहाँ पे, वहाँ इम्प्रूव हो जाता है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि जिस डिपार्टमेंट में बहुत अच्छे प्रमोशंस चल रहे होते हैं तो वहाँ पे थोड़ा प्रमोशंस डिले होने लगते हैं, स्टैग्नेशन होने लगती है। अब वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा पर मैं आपको डिटेल में सब कुछ चीज़ समझाना चाहता हूँ, तो इसलिए वीडियो को थोड़ा सा लंबा होना ही पड़ेगा। अब आप एक चीज़ ध्यान दीजिए कि कैडर क्या होता है। कैडर बहुत सिंपल सी चीज़ है कि अगर पूरी steno grade D, steno grade C यानी कि पीए, फिर पीएस, पीपीएस, सीनियर पीपीएस, पीएसओ, इस तरीके की जितनी सारी चीज़ें हैं, या मैं एएफएचक्यू की बात करूँ तो वहाँ पे एग्जीक्यूटिव पीपीएस होते हैं। तो अगर मैं इन चीज़ों की बात करूँ तो ये सारी डेजिग्नेशंस हैं, इनके लिए एक कैडर के अंदर स्पेसिफिक सीट्स होती हैं पहले से। लेट्स सपोज मेरे पास steno cadre, total steno cadre में ही आएगा सारा, सारी डेजिग्नेशंस ये। मेरे पास 1000 सीट्स हैं, तो हो सकता है मैंने मैंने देखा कि 500 सीट्स स्टेनोग्राफर ग्रेड डी के लिए हैं, 300 सीट्स स्टेनोग्राफर ग्रेड सी के लिए हैं, फिर उसके बाद 200 सीट्स या 100 सीट्स हंड्रेड सीट्स मेरे पास पीएस के लिए हैं, फिर 30 सीट्स पीपीएस के लिए हैं, 20 सीट्स सीनियर पीपीएस के लिए हैं, ऐसी 10 या 20 सीट्स एग्जीक्यूटिव पीपीएस या फिर पीएसओ के लिए हैं। तो ये सीट्स फिक्स दी हुई हैं। अब क्या होता है कैडर स्ट्रक्चरिंग में, कैडर रिस्ट्रक्चर किया जाता है तो हो सकता है कि स्टेनोग्राफर ग्रेड डी में, जैसे प्रमोशन बहुत लेट है मान लीजिए, तो हो सकता है कि स्टेनोग्राफर ग्रेड डी से कुछ सीटों को काट दिया जाएगा, यानी कि 500 से 100 सीट्स को हम निकाल लेंगे और ये 100 सीट्स हम डिवाइड कर देंगे पीए, पीएस, पीपीएस में। तो जब मैं, अगर मेरे पास पीए में 300 सीट्स थी और मैं यहाँ से 50 सीट्स और डाल दूंगा उनमें, 100 यहाँ से काटी, उसमें से 50 मैंने पीए में डाल दी, तो 50 प्रमोशंस और होने के चांस अब बढ़ जाएंगे। इसी तरीके से कैडर स्ट्रक्चरिंग होती है। और डीओपीटी के लिए मैं जो मेरी इंफॉर्मेशन मेरे पास है, डीओपीटी में जो लास्ट कैडर स्ट्रक्चरिंग हुई थी उस समय पर पीए की, पीए पर्सनल असिस्टेंट की 1000 सीट्स को जो है काट के ग्रेड डी में डाल दिया गया था, जिस वजह से ही आप देख पा रहे हो कि इतनी भर भर के वैकेंसी सीएसएस ने दी है, सी ट्रिपल एस कैडर ने। तो अब आप सीधे से समझ जाइए कि अगर 1000 सीट्स पीए में है ही नहीं, वो ग्रेड डी में डाल दिए तो प्रमोशन कितना फास्ट होगा। मैं ये चीज़ बहुत क्लियर कर दूं आप लोगों को कि कैडर कभी भी इम्प्रूव हो सकता है, कभी भी थोड़ा सा स्टैग्नेशन उसमें आ सकता है, पर एट प्रेजेंट मैं बात करूं सभी डिपार्टमेंट्स की ऑलमोस्ट, तो सभी में स्टैग्नेशन है। डीओपीटी में भी स्टैग्नेशन है। अगर आप देखेंगे 2012 बैच का भी शायद अभी प्रमोशन नहीं हुआ है अच्छे से पूरा, तो 2023 चल रहा है, तो 10-11 साल ऑलमोस्ट होने वाले हैं और प्रमोशन नहीं हुआ है। प्रमोशन मतलब 2400 ग्रेड पे से 4600 ग्रेड पे जो है वो प्रमोशन है। तो इस चीज़ को आपको समझना होगा कि 10-10 11-11 साल का स्टैग्नेशन भी है।
तो सीट्स कैडर के ऊपर डिपेंड करता है कि कैडर की स्ट्रक्चरिंग अगर ठीक से होगी। ये मैं सिर्फ डीओपीटी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सभी डिपार्टमेंट्स के लिए बात कर रहा हूँ जहाँ कैडर्स अच्छे से बने हुए हैं। तो वहाँ पर कैडर स्ट्रक्चरिंग जब तक सही से नहीं होगी तो प्रमोशन थोड़ा सा ऊपर नीचे ऐसे होते रहते हैं। तो हो सकता है आज जिस डिपार्टमेंट के लिए मैंने जैसे कहा कि डीओपीटी में 10-11 साल से प्रमोशन नहीं हुए हैं, आप उठा के देख लीजिए 2012 बैच का प्रमोशन शायद अभी पूरा नहीं हुआ है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कल को भी ये पुअर ही रहे, हो सकता है ऊपर वैकेंसीज बढ़े तो प्रमोशन जल्दी हो। पर आपको इस चीज़ को माइंड में रखना है, अगर कोई भी आपसे इस तरीके की बात करता है कि प्रमोशन बहुत फास्ट है, एक्स वाई जेड जो भी चीज़ें हैं, तो ये बिल्कुल सिरे से गलत चीज़ें हैं। हो सकता है कि एम्प्लॉय, उस एम्प्लॉय को या जो भी आपको बताए इस तरीके की बात है उसको पूरी इन्फॉर्मेशन ना हो, ऐसा भी हो सकता है। क्योंकि जब तक आप डिपार्टमेंट में अच्छे से जाके सब चीज़ें डिटेल में नहीं देखेंगे आपको नहीं समझ में आएगा कि प्रमोशन कितने हैं कितने नहीं हैं। और मैं ये बहुत क्लियर कर दूं, अगर आपकी एज 20-21 साल है और आप ये जो पेपर मैं सामने दिखा रहा हूँ आपको प्रमोशनल एवेन्यूज़ में जो डिपार्टमेंटल एग्जाम है, ये आप अगर निकाल लेते हैं तभी चांसेस हैं आप पीएसओ तक पहुँच पाएंगे, जो कि हाईएस्ट इस इस कैडर में डेजिग्नेशन है। अदरवाइज़ कोई चांस नहीं है, कोई भी चांस नहीं है। अगर आप ये पेपर भी नहीं निकालते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मैं कह रहा हूँ, तो पीपीएस पर रिटायर हो जाएंगे आप, आप पीपीएस पर रिटायर हो जाएंगे। इस चीज़ को ध्यान रखिए। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि रिटायरमेंट से भी दो दो तीन तीन साल पहले ही जाके पीपीएस बने हैं। तो अब आपको, मेरे को उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा डीओपीटी का सारा क्या सिनेरियो है। ये सिर्फ डीओपीटी का नहीं है प्रमोशन को लेके, प्रमोशन को लेके आप एफएचक्यू में चले जाइए, आप हर कैडर में चले जाइए, लगभग लगभग प्रमोशन ऐसी ही है। स्टेनोग्राफर ग्रेड डी से ग्रेड सी में जाने के लिए 10 साल तो है ही, 10 साल से पहले तो आपका प्रमोशन होने होना ही नहीं है। और 10 साल के बाद भी आप ये चीज़ ध्यान रखिए। यहाँ पे एक और चीज़ और क्लियर कर देता हूँ आपको प्रमोशन से लेकर कि 10 साल आपको कंप्लीट हुए सर्विस करते हुए, अब इलेवेंथ ईयर, अब आपको पता है कि आप प्रमोशन के लिए ड्यू हो गए हैं, ड्यू हो गए हैं, प्रमोशन होगी कंफर्म नहीं है ऐसा, ड्यू हो गए। अब इलेवेंथ ईयर जो आया उस साल प्रमोशन के लिए 20 सीट्स थी और आपका रैंक था 25, तो उस साल आपका प्रमोशन नहीं होगा, आपका प्रमोशन उसके अगले साल होगा, क्योंकि सीट्स ही 20 हैं उस साल प्रमोशन के लिए, तो आपका कहाँ से होगा। तो प्रमोशन ऐसे ही नहीं हो जाती जो काफ़ी लोग इस तरीके की बातें करते हैं। मैं किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहूँगा, पर अपनी बात मैं ये रखना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोगों के अंदर ये मिसकंसेप्शन है कि प्रमोशन बहुत अच्छे हैं, बहुत फास्ट हैं। अगर आप डिपार्टमेंट में जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि जिनकी एज 58, 59 हो गई है ऑलमोस्ट, वो अब जाके पीपीएस बने हैं, क्योंकि उन्होंने कभी एग्ज़ाम क्लियर नहीं किए, नहीं दिए होंगे डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम। और डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम तो अभी खुला है, 6 साल से तो बंद था। तो अच्छी बात यह है कि डिपार्टमेंटल खुल गया है, तो अगर आप एग्ज़ाम देते हैं तो आपके चांसेस हैं कि आपका प्रमोशन जल्दी जल्दी होगा, और जितना जल्दी आप एग्ज़ाम निकालेंगे उतना जल्दी प्रमोशन होगा। पर इसे भी ध्यान में रखिए कि डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम के लिए जो सीट्स आती हैं वो बहुत लिमिटेड होती हैं।
जहाँ तक मेरा ध्यान है 10, 15, 20 सीटें, इससे ऊपर सीटें नहीं आती, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। पॉजिटिव नोट के लिए आप ये रखेंगे कि हाँ डिपार्टमेंटल एग्जाम है, प्रमोशन के एवेन्यूज़ अच्छे हैं, पर वो डिपार्टमेंटल एग्जाम देने के बाद ही। तो काफ़ी ज़्यादा टाइम मैंने इस पर डीओपीटी पे ले लिया है। सिर्फ डीओपीटी पे ले, के लिए ही नहीं थी ये बातें, ये बातें बाकी डिपार्टमेंट्स के लिए भी थी जहाँ भी डिपार्टमेंटल एग्जाम हैं, ठीक है। तो हो सकता है, मतलब मुझे लगता है कि आपको ये चीज़ अब क्लियर हो गई होगी। अब आगे बढ़ते हैं अगले डिपार्टमेंट की तरफ। तो अगला डिपार्टमेंट आता है AFHQ। पोस्टिंग इसकी भी हमेशा दिल्ली में ही रहती है, पर अगर आप चाहें, हमेशा के लिए तो नहीं, पर अगर आप चाहें तो तीन साल के लिए, आप तीन या चार साल के लिए पोस्टिंग अपने होम स्टेट ले सकते हैं, पर उसकी श्योरिटी नहीं है। पोस्टिंग आपकी हंड्रेड परसेंट दिल्ली में ही रहती है इसमें, पर ऐसे ऑप्शंस भी आते हैं कि आप अपने होम स्टेट पोस्टिंग ले सकते हैं, पर वो भी फिक्स तीन या चार साल के लिए, उससे ज़्यादा नहीं, फिर आपको वापस ही आना पड़ेगा। प्रमोशनल एवेन्यूज़ की बात करूं तो डीओपीटी से थोड़ा बेटर है, क्योंकि डिपार्टमेंटल एग्जाम जो है, जहां डीओपीटी में ग्रेड डी से पीए के लिए, सी ग्रेड सी के लिए छः साल था, यहाँ पे थ्री इयर्स है। और पीए टू पीएस के लिए तो सिमिलर ही है, क्योंकि यूपीएससी कंडक्ट करती है, तो एलिजिबिलिटी खैर हर डिपार्टमेंट की अपनी होती है, तो थ्री इयर्स ही है इसमें। ऑफिस टाइमिंग की बात करूँ तो लेट सेटिंग इसमें ऑलमोस्ट ज़ीरो है, लेट सेटिंग्स नहीं होती है ऑफिस में बिल्कुल भी, क्योंकि आपको अगर लेट बैठना है तो परमिशन लेनी पड़ती है आपको ऊपर से, और परमिशन तभी मिलेगी जब उनको वैलिड रीज़न होगा उन कि हाँ ठीक है आपको बैठने दिया जा सकता है लेट। तो लेट सेटिंग बहुत ही रेयर है, नाइन टू फाइव थर्टी की जॉब है, ज़्यादा से ज़्यादा छः, उसके बाद लेट सेटिंग इसमें नहीं होती है। पर स्ट्रिक्टनेस आपको बिल्कुल महसूस होगी AFHQ में, ये बात बिल्कुल सच है, क्योंकि आर्मी पर्सनल आपको थोड़ा सा ड्रेस कोड वगैरह के लिए, इन चीज़ों के लिए थोड़ा सा स्ट्रिक्ट आपको वो मिलेंगे। और स्मार्टफोन्स का यूज़ बिल्कुल नहीं कर सकते आप। अगर आपने स्मार्टफोन का यूज़ किया, चोरी छुपे भी आप ले गए और पकड़े गए, तो फ़ोन फॉर्मेट होकर आपको वापस मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए भी आपको लिखवाना पड़ेगा अपने ऑफिसर से कि आगे से ऐसी गलती नहीं होगी, ये वो बहुत सारी चीज़ें। तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना है डिपार्टमेंट को चूज़ करने से पहले कि क्या आप फ़ोन के बगैर ज़िंदा रह सकते हैं या नहीं ऑफिस में। <laughs> और इंटरनेट की फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगी, आपके सामने जो कंप्यूटर होगा उस पर नो इंटरनेट, ये बहुत क्लियर चीज़ चीज़ है। हाँ, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले की, जिसको पर्क्स वगैरह में इंक्लूड करते सभी, तो फैसिलिटी यहाँ पे मिल जाती है आपको, ग्रॉसरी कैंटीन कार्ड मिल जाएगा ग्रॉसरी के लिए ओनली, ठीक है। और डेजिग्नेशन टू डेजिग्नेशन ये चेंज होता रहता है। अगेन प्रमोशनल एवेन्यूज़ में एक चीज़ और आ, मैं कर दूँ, 2011 और आई थिंक 2012, शायद 2012 उनका भी प्रमोशन यहाँ अब तक नहीं हुआ है 2012 वालों का, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा ध्यान रखनी है कि अगर आप डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम नहीं निकालते हैं तो आप समझ लीजिए, और आप बस इतना ध्यान रखिए, अब तो डिपार्टमेंटल खुल गया, बहुत अच्छी बात है, पर जब डिपार्टमेंटल खुला नहीं था और जिनकी एलिजिबिलिटी तीन साल बाद हो गई थी, अब आप सोचिए पाँच छः साल से डिपार्टमेंटल बंद था, उनका तो पूरा लॉस हो गया। अब उनका वैसे ही एलिजिबिलिटी हो गई है प्रमोशन के लिए, तो लॉस तो उनको हो चुका है, ठीक है। तो ऐसा कभी भी हो सकता है, डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम बंद कभी भी हो सकता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि चल रहा है तो चलते ही रहेगा। अगर ऊपर सीट्स फिल हो गई और मान लीजिए डिपार्टमेंटल के चांसेस नहीं बन रहे डिपार्टमेंटल वैकेंसीज से प्रमोशन करने के, तो हो सकता है बंद भी हो जाए, ये डिपार्टमेंट के डिस्क्रिप्शन पर है, ठीक है। तो वर्कलोड की बात करें तो सेम अगेन वर्कलोड के लिए मैंने सबको बता दिया कि वर्कलोड तो सब जगह सिमिलर ही है, वो डिपेंड करता है सर्कमस्टेंसेस कैसे हैं, ठीक। अब आते हैं बात मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के लिए, तो इसमें भी पोस्टिंग आपकी दिल्ली में ही होती है। अब आप देख रहे होंगे अपार्ट फ्रॉम पासपोर्ट ऑफिसेज, तो ऑप्शन फॉर्म में ही अलग अलग दिखाई देगा। जहां पर मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स होगा तो वो पोस्टिंग दिल्ली में ही है, और ministry of external affairs bracket में पासपोर्ट ऑफिस अलग से ही आता है, तो अलग से आएगा पासपोर्ट ऑफिस, तो वहाँ पे पोस्टिंग आपकी ऑल इंडिया कहीं भी हो सकती है। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। ये बात बिल्कुल सही है कि फॉरेन पोस्टिंग के आपके इसमें चांसेस हमेशा रहेंगे, फॉरेन पोस्टिंग इसमें हो सकती है और होती ही है, ठीक है। पर एक चीज़ और है, यहाँ पर भी एक डाउट रहता है बच्चों के मन में, वो क्लियर कर देता हूँ कि क्या आपको मजबूरी है फॉरेन पोस्टिंग लेना, तो ऐसा नहीं है। अगर आप नहीं चाहते फॉरेन पोस्टिंग तो आपको फॉरेन पोस्टिंग नहीं मिलेगी, आप मत भरिए ऑप्शन, आपको फॉरेन पोस्टिंग नहीं मिलेगी। पर सीधी सी बात है, फॉरेन पोस्टिंग अगर आपको लेनी नहीं है तो फिर एम ई ए भर के फ़ायदा क्या, ठीक है। तो फॉरेन पोस्टिंग का माइंड में है तो बिल्कुल इसे भर दीजिए, और ऑब्वियस है फॉरेन पोस्टिंग मिलेगी तो पैसे ज़्यादा मिलेंगे, पैसे ज़्यादा मिलेंगे तो थोड़ा जल्दी कमाई होगी, तो इस चीज़ को भी थोड़ा आप ध्यान में रख सकते हैं। प्रमोशनल एवेन्यूज़ सिमिलर है, आपने देख ही लिया है। P A to P S के लिए पाँच साल है यहाँ पे, फाइव ईयर्स, ठीक है। और यहाँ पर भी स्टेनो कैडर से स्विच करने का ऑप्शन है। अब ये जो ऑप्शन है ना, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये मैंने यहाँ पे मेंशन किया है तो आप कर ही सकते हैं। डिपार्टमेंट्स में ये कई कई डिपार्टमेंट में ये बंद भी हो गया है, पहले था और बंद भी हो गया है। तो option as per recruitment rules तो ये ऑप्शन है आपके पास, पर ये हो सकता है कि सीट्स ही ना आए उसमें या बंद हो, तो ऐसा भी पॉसिबल है, ठीक है। कैडर चेंज करने का ऑप्शन, ऑफिस टाइमिंग यहाँ पर लेट सेटिंग का बिल्कुल पॉसिबिलिटीज़ है, सिमिलर है जो मैंने डीओपीटी के लिए आपको बताया, तो यहाँ पे चांसेस वैसे ही रहते हैं, लेट सेटिंग्स हो सकती हैं। वर्कलोड सब कुछ सेम है, बस थोड़ा सा चीज़ ये है कि भाई मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है, हमारे बहुत सारे कंट्रीज़ के साथ एमओयूज़ होते हैं, बहुत सारे कंट्रीज़ के साथ हमारे रिलेशंस हैं, तो काम थोड़ा सा ज़्यादा ही होता है और एट टाइम्स आपको सैटरडे भी ऑफिस जाना पड़ता है, ठीक है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको जाना ही पड़े सैटरडे ऑफिस, पर जाना पड़ सकता है, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा अगर ध्यान में रखेंगे तो आपको डिपार्टमेंट चूज़ करने में आसानी होगी। अब बात करते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के बाद रेलवेज़ की। रेलवेज़ में भी पोस्टिंग दिल्ली में ही होती है और जैसा आप देख रहे होंगे कि कुछ टाइम के लिए आप होम स्टेट के लिए भी पोस्टिंग ले सकते हैं। लास्ट आई थिंक दो एक बैच से ऐसा हुआ है, पर अगेन फिक्स दो तीन साल चार साल के लिए मैक्सिमम, उसके बाद फिर आपको पोस्टिंग दिल्ली में ही मिलेगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। दिल्ली पोस्टिंग वाले डिपार्टमेंट्स हैं ये सारे के सारे जिनको भरने हैं दिल्ली के लिए। प्रमोशनल एवेन्यूज़ सेम है, बार बार रिपीट करने की मुझे ज़रूरत नहीं है, बस आप देख लीजिए कि डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम है इसमें भी, और इसमें भी कैडर स्विच करने का ऑप्शन है। बट अगेन मैं यहाँ पे ये चीज़ हाईलाइट कर रहा हूँ कि हो सकता है कि जब आप डिपार्टमेंट में पहुँचे तो ये बंद भी हो चुका हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये चल ही रहा हो, पर एज़ पर रिक्रूटमेंट रूल्स ये है। ऑफिस टाइमिंग सिमिलर चीज़ है बिल्कुल, जैसे कि मैंने एम ई ए में बोला, जैसा मैंने डी ओ पी टी में बोला, सिमिलर है। वर्कलोड की बात करें बिल्कुल सिमिलर रहेगा। कहाँ पे पोस्टिंग है डिपेंड करता है, ऑफिसर टू ऑफिसर डिपेंड करता है, उसका स्टाइल कैसा है काम करने का, तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद बात करते हैं इलेक्शन कमीशन की। पोस्टिंग दिल्ली में ही होती है, इसमें भी डिपार्टमेंटल एग्जाम का ऑप्शन है। ये सारी पोस्ट जो जितने भी मैंने अभी आपको ऑप्शन बताए ये ग्रेड डी के लिए मैं बता रहा हूँ, ग्रेड डी के लिए, क्योंकि प्रमोशनल एवेन्यूज़ में मेन इंपॉर्टेंट जो चीज़ दे, देखी जाती है वो ग्रेड डी वाले ही देखते हैं, क्योंकि ग्रेड सी वाला जो है वो तो ऑलरेडी 46 है, तो उसके पास तो डिपार्टमेंटल एग्जाम का जो दूसरा ऑप्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ ये प्रमोशनल एवेन्यूज़ में, यानी कि अप्रूव्ड सर्विस के बाद from P A to P S, तो ये तो उनके लिए है ही, ठीक है। उसके ऊपर अगर आप देखिए ग्रेड सी लगते हैं तो आप अच्छे ही एक डेजिग्नेशन पर जाकर रिटायर होंगे, तो ये तो है। पर अगर आप ग्रेड डी लगते हैं तो वो ज़्यादा थोड़ा सा माइंड में रहता है कि प्रमोशन क्या होंगे, ऐसा तो नहीं कि ग्रेड डी में आके पता चले हम पी एस पे आके रिटायर हो गए, है ना। तो कई डिपार्टमेंट्स ऐसे भी हैं जहाँ पे स्टैग्नेशन बहुत ज़्यादा है, तो वो भी हैं। ऑफिस टाइमिंग सिमिलर रहेगी, थोड़ा लेट सेटिंग यहाँ पर वैसे होती है कि इलेक्शन कमीशन में काफ़ी काम होता है, वर्कलोड है, ठीक है। तो जैसा मैंने लिखा भी है कंपैरेटिवली हाई है वर्कलोड, तो ये चीज़ थोड़ा सा आपको ध्यान में रखनी है। अच्छा डिपार्टमेंट है इलेक्शन कमीशन भी। इसके बाद बात करते हैं सीबीडीटी और सीबीआईसी। अब तक मैंने वो सारे डिपार्टमेंट्स की बात करी जिसमें पोस्टिंग लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट दिल्ली में ही मिलती है। तो दिल्ली में पोस्टिंग वाले जितने भी लोग हैं जो दिल्ली में ही रहते हैं, दिल्ली के आसपास के सिटी के हैं या फिर दिल्ली आना चाहते हैं, उनके लिए वो सारे डिपार्टमेंट्स हो गए जो मैंने ऊपर बताए। इसके अलावा अगर किसी को अपने होम स्टेट में पोस्टिंग चाहिए, बहुत क्लियर कह रहा हूँ, होम स्टेट में पोस्टिंग चाहिए या फिर आपके होम स्टेट के नियर बाय, ठीक है, जैसे आ, बिहार वाले बच्चे जो है वो कोलकाता को भी प्रेफर करते हैं, थोड़ा पास हो पड़ता है कंपैरेटिवली दिल्ली के, तो उसके लिए सीबीडीटी और सीबीआईसी काफ़ी अच्छे डिपार्टमेंट है जिसमें कि आपको पोस्टिंग अपने होम स्टेट में मिलने के चांसेस होते हैं। पर आपको ये डिपार्टमेंट भरने से पहले थोड़ा सा एक बार देखना पड़ेगा कि आपकी कितनी सीट्स हैं आपके सिटी में या आपके आपके स्टेट के लिए कितनी सीट्स हैं। तो जो सीट्स आपके स्टेट्स के लिए आएंगी उसके हिसाब से आप इसे फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या है, नंबर ऑफ वैकेंसीज डिपेंड करेगी कि आपके स्टेट में कितनी है। और एक चीज़ बहुत क्लियर है, डिपार्टमेंटल ट्रांसफ़र जो अंदर इंटर ट्रांसफ़र होते थे वो बंद हो गए हैं। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि एक बार अगर आपको कोई जोन मिल गया तो आप फिर हमेशा उसी जोन में रहेंगे। लेकिन इसमें एक चीज़ का ऑप्शन होता है कि आप लोन पोस्टिंग पर अपने स्टेट आ सकते हैं। लोन बेसिस पे कैसे आते हैं कि आ, आपकी पोस्टिंग हो गई किसी पर्टिकुलर जोन में और आपको होम स्टेट में आना है, तो हर जोन कुछ कुछ वैकेंसीज भी निकालता है लोन बेसिस पर आने के लिए, तो वहाँ पर आप फिल करके लोन बेसिस पर भी पोस्टिंग ले सकते हैं। ये ऑप्शन इसमें आपको मिल जाता है, तो होम पोस्टिंग के चांसेस थोड़ा सा बढ़ जाते हैं अगर आपको अपना जोन नहीं भी मिला तो। ठीक है, प्रमोशनल एवेन्यूज़ की बात करें तो प्रमोशनल एवेन्यूज़ में इसमें डिपार्टमेंटल एग्जाम नहीं है। डिपार्टमेंटल एग्जाम आप इंस्पेक्टर के लिए इसमें कर सकते हैं एग्ज़ाम जो होता है, पर वैसे अगर आप कहें कि स्टेनो कैडर में ही आपकी प्रमोशन क्या रहेगी क्या नहीं, तो वो प्रमोशनल एवेन्यूज़ इसमें ज़ीरो हैं। तो उस हिसाब से देखा जाए तो उतना उतना प्रेफरेबल नहीं है। पर हायरार्की इस तरीके की बनी है कि ठीक है टेन इयर्स का, जैसे आपने देखा कि डीओपीटी में भी ग्रेड डी से ग्रेड सी के लिए टेन इयर्स है, तो वो ऑलमोस्ट हर डिपार्टमेंट अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का यही रूल ले रहा है, दस साल ग्रेड डी से ग्रेड सी के लिए। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पे डिपार्टमेंटल एग्जाम ऐसे कुछ नहीं है जिसमें आप स्टेनो कैडर में और ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं। और आगे चल के बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रमोशंस भी इसमें नहीं है, क्योंकि इसमें सिर्फ पीएस तक की ही सीट है, सीनियर पीएस तक की ही सीट्स हैं। सीनियर पीएस मतलब कि यहाँ पे फोर्टी एट हंड्रेड, और जिसमें कि आफ्टर फोर ईयर्स एनएफएस आपको मिल जाता है, तो फिफ्टी फोर हंड्रेड तक की ही यहाँ पर सीट्स हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि यहाँ पर प्रमोशंस अभी फ़िलहाल के लिए तो इतनी ही हैं। अब वर्कलोड की बात करें, सिमिलर है और ऑफिस टाइमिंग्स का भी सिमिलर ही रहेगा बाकी डिपार्टमेंट्स जैसा मैंने बताया है पीछे, तो इन चीज़ों को आप बिल्कुल ध्यान में रखना। पर ये बेसिकली ये डिपार्टमेंट्स होम पोस्टिंग के लिए ही प्रेफर किए जा रहे हैं। और जितने भी डिपार्टमेंट्स मैंने आपको बताए, अब आप जो क्राइटेरिया मैंने आपको बताया उस क्राइटेरिया के हिसाब से आपको कहीं भी ये चीज़ नहीं दिखेगी मेरे मार्क्स कम है तो मेरे को पहले क्या भरना चाहिए, या मेरे मार्क्स ज़्यादा हैं तो मेरे को क्या भरना चाहिए। आपको अपनी प्रायोरिटीज़ के हिसाब से भरना है कि आपको पहले कौन सा डिपार्टमेंट फिल करना है। अगर मेरी प्रेफरेंस होम पोस्टिंग है कि मेरे को मेरे को नहीं चाहिए फोर्टी सिक्स हंड्रेड या फोर्टी टू हंड्रेड, मेरे को मेरा होम स्टेट ही चाहिए और मेरे मार्क्स भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, ठीक है, तो अगर मेरे मार्क्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं तो मैं अपना होम स्टेट के लिए यही वाले C B D T C B I C choose करूँगा जिसमें मेरे को मेरी होम पोस्टिंग मिल जाए।
ठीक है, तो ये मेरे माइंड में रहेगा। लेकिन अगर मेरे माइंड में रहेगा नहीं होम पोस्टिंग से ज़्यादा बेटर मेरे को प्रमोशन के लिए चाहिए, तो आप फिर C B D T, C B I C नहीं फिल करेंगे, क्योंकि फिर आप देखेंगे कि जहाँ पे डिपार्टमेंटल एग्जाम्स हैं मेरे को वो भरना चाहिए। ठीक है, क्योंकि देखिए ऑफिस टाइमिंग और वर्कलोड ये तो डिपेंड करता है कि पोस्टिंग कहाँ पर है, ऑफिसर कैसे हैं, इन चीज़ों पे डिपेंड करता है। इंपॉर्टेंट है दो चीज़ें, पोस्टिंग होम स्टेट की या दिल्ली, या दूसरा हमें देखना है प्रमोशनल एवेन्यूज़ क्या है। उसके बेसिस पे आपको अपने दिमाग में रखना है कि मैं पहले क्या डिपार्टमेंट भरूं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है आपके सामने जो है 4200 आउट स्टेशन या फिर 2400 होम स्टेट। तो भैया हमेशा 2400 होम स्टेट को ही आप प्रेफर करें एट एनी कॉस्ट। देखिए अगर आप अपने होम स्टेट में पोस्टिंग लेते हैं 2400 पर, तो आपकी जो भी सैलरी बनेगी वो सैलरी आपकी एक तरीके से हम ये मान के चलते हैं, हम सेविंग्स ही मान के चलते हैं। हम इसलिए मान के चलते हैं क्योंकि देखिए ऑफिस ज़्यादा दूर नहीं होता आपके लोकेशन से, तो ट्रांसपोर्ट का आपका पैसा बचता है, प्लस होम सिकनेस आपको बिल्कुल फील नहीं होगी, घर में रहेंगे, घर जैसा माहौल रहेगा, घर का खाना मिलेगा, ठीक है, तो खर्चा आपका कम ही होगा। पर अगर आपकी पोस्टिंग, आपने कहा नहीं नहीं मैं, वो सोशल स्टेटस वाली लाइन आपके मन में आ जाती है कि 2400 नहीं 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 4200 ज़्यादा बढ़िया है, इसमें ज़्यादा ग्रेड पे है। अगर आप वो चीज़ अपने माइंड में रखते हैं तो आप सीधे ही मान के चलिए, मेरा ऐसा मानना है कि आप मान के चलिए कि पंद्रह हज़ार रुपये तो आपके गए पर मंथ, किसी भी स्टेट में आपकी पोस्टिंग हो जाए, पंद्रह हज़ार तो गए आपके सीधे। क्यों गए? क्योंकि देखिए आपको रेंट भी देना है, फिर आपके आपका वहाँ पे खाने पीने का खर्चा है, वहाँ पे ट्रैवलिंग का खर्चा है, बहुत सारी चीज़ें, तो वो तो आपके गए फिफ्टीन थाउजेंड ऑलमोस्ट। पंद्रह हज़ार कम होते ही आप चौबीस सौ भी जो सैलरी मिल रही होगी ना उसके आसपास पहुँच जाएंगे, बल्कि हो सकता है उससे कम ही मिले। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा देखिए बहुत सारे ओकेजन ऐसे होते हैं जिसमें हमको आ, मन करता है कि हम इसमें आ, शामिल हों। अब अगर आपकी पोस्टिंग बाहर है तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप आपको आपका ऑफिसर हर बार छुट्टी दे दे, ठीक है। हर अगर मान लीजिए एक मंथ में दो दो फंक्शन हैं और सैटरडे संडे के बीच में भी अगर वो फंक्शन पड़ता है तब भी आप अपने घर नहीं आएंगे वापस। इसलिए नहीं आएंगे क्योंकि आपको पता है कि मेरा इतना खर्चा तो ट्रैवलिंग में ही हो जाएगा, तो चलो छोड़ दो, ये ये ओकेजन छोड़ देते हैं। ऐसी भी चीज़ें होती हैं। ये तब फील होता है जब आपको पोस्टिंग होके छः सात महीने हो चुके होते हैं, साल भर हो गया होता है, तब आपको ये चीज़ें फील होती हैं कि शायद मैंने गलती कर दी, फोर्टी टू हंड्रेड की जगह मेरे को ट्वेंटी फोर हंड्रेड होम स्टेट ही लेना चाहिए था, ठीक है। तो ये चीज़ को आप बिल्कुल ध्यान में रखना, बहुत ज़्यादा ध्यान में इस चीज़ को आपको रखना है कि आपको फोर्टी टू हंड्रेड लेके आउट स्टेशन जाना है या फिर ट्वेंटी फोर हंड्रेड लेके होम स्टेट रहना है। अगर नंबर अच्छे हैं, मेरा प्रेफरेंस, मेरा जो आपके लिए सजेशन रहेगा वो हमेशा रहेगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड होम स्टेट, ठीक। आने जाने का खर्चा जो आपका साल में भैया घर आने का मन करेगा तो कम से कम आठ दस बार तो घर आ ही जाओगे, और आठ दस बार घर आओगे तो खर्चा उतना ही बढ़ेगा।
तो उतना बचेगा नहीं, ठीक है। तो ये मैं थोड़ा सा आपको इस एंगल से भी बता रहा हूँ कि आप होम स्टेशन ज़्यादा प्रेफर करें, ठीक। तो सारे डिपार्टमेंट्स मैंने आपको बता दिए हैं। अब इसमें एक चीज़ जो रह गई थी वो है N F S G, non functional service grade. इसमें ये होता है कि जैसे डी ओ पी टी में है, आपको पता है कि टेन ईयर्स की सर्विस है, उसके करने के बाद ही आपको ग्रेड डी से ग्रेड सी में प्रमोशन मिलेगा, मतलब आप एलिजिबल होंगे। प्रमोशन कंफर्म नहीं है, मैंने आपको फिर बोल दिया ये ये एफ एस क्यू के लिए भी मैं बोल रहा हूँ। यहाँ पर एन एफ एस जी की फैसिलिटी है। यहाँ पर ये होता है कि फाइव इयर्स की सर्विस आपने कंप्लीट करी तो आपको फोर्टी टू हंड्रेड ग्रेड पे मिल जाएगा, पर ऐसा नहीं है कि फाइव इयर्स कंप्लीट हुए होते ही मिल जाएगा। इसमें भी अगेन डिपेंड करता है आपकी रैंक क्या है, उस ईयर के लिए एन एफ एस जी में कितनी सीट्स हैं, एन एफ एस मिलने के लिए कितनी सीट्स हैं, उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। पर फोर्टी टू हंड्रेड का यहाँ पर ऑप्शन है। पाँचवें साल नहीं मिलेगा तो छठे साल मिल जाएगा, नहीं तो सातवें साल मिल जाएगा, पर फोर्टी टू हंड्रेड छः से सात साल के अंदर अंदर आपको मिल ही जाएगा। और बहुत बहुत ऐसा ऐसा ज़रूरी नहीं, अगर आपकी रैंक अच्छी है तो हो सकता है आपको फाइव ईयर कंप्लीट होते ही आपको मिल जाए, ठीक है। तो ये एक अच्छी चीज़ यहाँ पर है जो कि बाकी डिपार्टमेंट्स में नहीं है। एफ एच क्यू में भी ये चीज़ है, पर ज़रूरी नहीं है कि सभी डिपार्टमेंट्स में हो, ठीक है। अब जल्दी से मैं बात कर लेता हूँ। ये तो सारे मैंने आपको चीज़ें बता दी कि क्या क्या चीज़ें आपको अपने माइंड में रखनी है और क्या क्या माइंड में रखने से आप चूज़ कर सकते हैं डिपार्टमेंट। अब जल्दी से बात कर लेते हैं जो बाकी डिपार्टमेंट्स आपको दिखते हैं। जैसे आपको बहुत सारे डिपार्टमेंट्स के आगे मिनिस्ट्री लिखा हुआ दिखता है, तो बच्चे के माइंड में आता है कि मिनिस्ट्री लिखा है तो ये तो पक्का दिल्ली में ही होगी पोस्टिंग, क्योंकि मिनिस्ट्री तो दिल्ली में ही है। लेकिन ऐसा नहीं होता। डीओपीटी के अंडर आती है सारी मिनिस्ट्रीज। जो बच्चा डीओपीटी सी ट्रिपल एस कैडर जिस बच्चे को मिलता है, वो बच्चा या वो एम्प्लॉय की पोस्टिंग इन मिनिस्ट्रीज में होती है। अब ये तो डीओपीटी कैडर की बात हो गई, इसके अलावा मिनिस्ट्री का अपना भी एक कैडर होता है जो कि मिनिस्ट्री अपने सबॉर्डिनेट ऑफिसेज के लिए रखती है। अब आप देखिए मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है, सेंट्रल गवर्नमेंट का मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म का ऑफिस दिल्ली में है, लेकिन ऐसा थोड़ा ही है कि उसके बाकी जगह ऑफिसेज नहीं है, उसके अदर स्टेट्स में भी ऑफिसेज हैं सेंट्रल वाले। तो उनमें पोस्टिंग कहाँ से होगी? उनमें पोस्टिंग जिनके आगे सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म लिखा है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स लिखा है, कोल लिखा है, माइंस लिखा है, ये सारे सबॉर्डिनेट ऑफिसेज के लिए पोस्टिंग होती है मिनिस्ट्री में। इसमें आपकी पोस्टिंग बहुत कम ही चांसेस हैं कि आप मिनिस्ट्री में बैठेंगे, आप सबॉर्डिनेट ऑफिसेज में आप बैठेंगे। और वो ज़रूरी नहीं है कि बाहर ही हो, हो सकता है दिल्ली में भी मिल जाए, दिल्ली में भी सबॉर्डिनेट ऑफिस है। अगर मैं बात करूँ मिनिस्ट्री ऑफ लेबर का ऑफिस दिल्ली में एक दो जगह पे और भी है, ठीक है। तो कंफर्म नहीं है कि आपकी पोस्टिंग कहाँ होगी, पर 90% केसेस तो यही होंगे कि आपकी पोस्टिंग दिल्ली से बाहर होगी। तो जिन भी लोगों के अंदर ये चीज़ें हैं माइंड में कि कहीं पोस्टिंग दिल्ली मिल जाए, तो इस चीज़ को ध्यान रखना कि ऐसा नहीं है, दिल्ली से पोस्टिंग बाहर भी हो सकती है।
पर अगर आपके पास आरटीआई के थ्रू कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए कि जो मिनिस्ट्री की जो अलग से सीट आई है डीओपीटी कैडर के अलावा, उसकी पोस्टिंग कौन से स्टेट में, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। क्योंकि अगर आपको पता है कि उस पर्टिकुलर सीट कहाँ पर दी गई है, उस डिपार्टमेंट ने कौन से स्टेट कौन से सिटी के लिए दी है, तो आपके लिए आसानी हो जाएगी उसको फिल करना। तो आरटीआई के थ्रू ये आप मंगवा सकते हैं, अदरवाइज़ इसका कोई सोर्स नहीं है ऐसा जहाँ से आपको पता चल सके कि वो सीट कहाँ के लिए आई है। ठीक है, आई होप कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं प्रमोशन को लेके, पोस्टिंग को लेके कि कहाँ पोस्टिंग मेरे को लेनी चाहिए, जो जो एस्पेक्ट्स होने चाहिए आपके माइंड में पोस्टिंग Post Preference भरने से पहले, वो सारे मैंने मेरे हिसाब से क्लियर कर दिए हैं। अगर इसमें कुछ चीज़ बची है तो आ, मुझे लगता है कि एक चीज़ बची है कि क्या मैं 4600 भरकर सीधा 2400 भर सकता हूँ? तो बिल्कुल आप ऐसा कर सकते हैं। आप अगर आपको दिल्ली ही पोस्टिंग चाहिए एट एनी कॉस्ट और आपके नंबर भी अच्छे हैं, तो आपको क्या करना है, आप फिल कीजिए ministry of external affairs, AFHQ, election commission, parliamentary affairs, ये तीन चार डिपार्टमेंट आपने फिल कर दिए ग्रेड सी में, जिसमें आपको पता है कंफर्म दिल्ली में पोस्टिंग हो ही जाती है। उसके बाद आप सीधा ग्रेड डी में भरिए, MEA, फिर election commission, railways, DOPT, AFHQ। तो ग्रेड सी में आपने दिल्ली के भरे, फिर ग्रेड डी में भी आपने दिल्ली के भर दिए। उसके बाद फिर आप रैंडमली फिल कर सकते हैं। रैंडमली आप कोई भी डिपार्टमेंट चूज़ कर लीजिए, कोई, क्योंकि देखिए उसमें आपको कंफर्म तो पता नहीं है कि पोस्टिंग कहाँ पर है, दिल्ली में है या बाहर है, तो वो आप रैंडमली भी फिल कर सकते हैं। मैंने ये आपको चीज़ बता दी है बहुत क्लियर कि प्रमोशनल एवेन्यूज़ बाकी सभी जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं सब में अलग अलग हैं, कहीं भी सबॉर्डिनेट ऑफिसेज के लिए तो कहीं प्रमोशन फास्ट है ही नहीं, ये आप अपने माइंड में बहुत क्लियर कर लीजिए। ऐसा बहुत ही रेयर कंडीशन में होगा कि कोई डीओपीटी वाले से आगे आप निकल जाएं, क्योंकि रिक्रूटमेंट रूल्स जो मिनिस्ट्री के हैं वो बिल्कुल डीओपीटी को ही फॉलो करते हैं। तो 10 साल ग्रेड डी से ग्रेड सी में है तो है। और अभी रिसेंटली दिल्ली गवर्नमेंट का जो क्राइटेरिया है प्रमोशन का ग्रेड डी से ग्रेड सी का, वो उन्होंने डीओपीटी को, जो डीओपीटी ने रखा है उसी को अडॉप्ट कर लिया है। तो आप देखिए कि प्रमोशन कितने ज़्यादा ब्राइट नहीं है। ठीक है, तो प्रमोशन को माइंड में रखते हुए अगर आप चलेंगे तो सिर्फ डिपार्टमेंटल पे आपको आश्रित रहना चाहिए, उसके अलावा तो भूल जाना चाहिए। ठीक, मैं ये नहीं कह रहा कि प्रमोशन नहीं है, आगे चल के कैडर में चेंजेस होंगे तो कुछ भी पॉसिबल है, ऐसा नहीं है, पर थोड़ा उतने ब्राइट प्रमोशन के चांसेस नहीं है। ठीक है, तो सारी चीज़ें उम्मीद है आपकी सब क्लियर हो गई हैं। इसके अलावा अगर आपके कोई डाउट्स है तो आप वो डाउट्स पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में।
मैंने पूरी कोशिश की है इस 30-40 मिनट की वीडियो में कि आपको सारी चीज़ें क्लियर कर सकूं। कुछ चीज़ अगर छूट गई होगी बाई चांस तो आप वो पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। अब आप अपने हिसाब से डिपार्टमेंट्स फिल कर सकते हैं कि कौन सा डिपार्टमेंट आपको फिल करना चाहिए कौन सा नहीं। सीबीडीटी सीबीआईसी में भी दिल्ली में पोस्टिंग होती है, पर that depends कि आपके नंबर बहुत अच्छे होने चाहिए। नंबर अच्छे होंगे क्योंकि देखिए ये डिपार्टमेंट्स वो हैं जहाँ अच्छी वैकेंसीज आती है, थोड़ा इसकी कट ऑफ थोड़ा नीचे नीचे ही रहती है। तो नीचे नीचे कट ऑफ का मतलब ये नहीं कि बाउंड्री वाले बच्चों को ये तुरंत मिल जाएगा और उनको दिल्ली पोस्टिंग मिल जाएगी या उनका पर्टिकुलर होम पोस्टिंग मिल जाएगी। उसमें भी अगेन डिपेंड करता है कि आपकी रैंक क्या है, रैंक के अकॉर्डिंग ही आपको चूज़ करने का मौका मिलेगा। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोगों के सारे डाउट्स इससे क्लियर हो गए होंगे। अब मुलाकात करेंगे अगली क्लास में किसी ट्रांसक्रिप्शन के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and all the best.